सो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये एमपी ऑनलाइन का पोर्टल है और जैसा कि आप सभी को मालूम है मध्य प्रदेश एनएचएम के थ्रू रिसेंटली अलग अलग पोस्ट पे वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ की गई थी। इसमें स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पर जारी हुआ। करीब करीब अट्ठाईस सौ प्लस पोस्ट इसमें यहाँ पे इंक्लूड की गई और साथ ही साथ इसमें ए एन एम्स की वैकेंसी भी यहाँ पे निकाली गई। इसके साथ साथ रिहैब वर्कर तो ये पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल की गई और इसके अतिरिक्त और भी रिक्रूटमेंट्स यहाँ पे जारी किए गए। फाइनली सभी भर्तियों से संबंधित नोटिस अब आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। देखिए नीचे की तरफ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को कहाँ पे दी गई। यहाँ पे दोस्तों देखिए लिखा है नेशनल हेल्थ मिशन एनएचएम। तो एनएचएम चाहे स्टाफ नर्स हो, चाहे इसमें Anm की पोस्ट हो, चाहे इसमें सिविल इंजीनियर की जो पोस्ट हो एनएचएम के तहत, चाहे रिहैब वर्कर की पोस्ट हो, सभी के लिए नोटिफिकेशन यहाँ पर रिलीज़ किए गए। नोटिफिकेशन ओपन करके आपको बताऊंगा क्या इन्फॉर्मेशन है नोटिस में आप लोगों को यहाँ पे दी जा रही। तो सबसे पहले मैं आपको स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए ये जो नोटिफिकेशन यहाँ पे जो रिलीज़ हुआ इसको मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो इसमें आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं, एक सूचना आप लोगों को यहाँ पे दी जा रही, लिखा है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन में विभिन्न पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया एमपी ऑनलाइन के माध्यम से संपादित की जा रही है। विज्ञप्ति सभी भर्ती परीक्षाओं में ऑनलाइन आवेदन एवं परीक्षा शुल्क पाँच सौ दस रुपये जीएसटी एवं त्रुटि सुधार हेतु शुल्क पचास रुपये जीएसटी दे होगा। तो बताना चाहता हूँ, फीस को लेकर इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही कि परीक्षा शुल्क कितना है और जो सुधार के लिए शुल्क है वो इतना आप लोगों के लिए रहेगा। हालांकि अब जो है इसका कोई भी यहाँ पे सेंस नहीं बनता है स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए, चूँकि जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के जो लिंक है डीएक्टिवेट यहाँ पे कर दी गई। लास्ट डेट यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे ओवर हो चुकी है। इसके बाद इस तरीके का जो है फ़ीस के पेमेंट के बारे में इंफॉर्मेशन देना, तो इसका कोई भी यहाँ पे कोई यहाँ पे सेंस नहीं बनता है, क्योंकि ऑनलाइन आवेदन ऑलरेडी यहाँ पे क्लोज यहाँ पे हो चुके हैं। फिर भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दी गई और आप लोगों को ये सूचना के तौर पे बता दिया गया। तो ये स्टाफ नर्स की है। इसके बाद Anm वाली भी यहाँ पे देखिए इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो ये भी हम लोग देख लेते हैं इसमें क्या है। तो इसमें भी सेम टू सेम वही जानकारी दी जा रही कि पाँच सौ दस रुपये का परीक्षा शुल्क है, पचास रुपये संशोधन का है। तो Anm वाले कैंडिडेट्स के लिए भी वही इन्फॉर्मेशन इसमें यहाँ पे रहेगी। तो ऐसे ऐसे करके चाहे सब इंजीनियर की पोस्ट हो, चाहे यहाँ पे कोई और यहाँ पे अन्य पोस्ट हो, आप लोगों को फ़ीस को लेकर ये छोटा सा अपडेट आप लोगों को यहाँ पे दिया जा रहा। चूँकि Anm के फॉर्म अभी भी यहाँ पे फिलअप यहाँ पे कराए जा रहे हैं, तो Anm कैंडिडेट्स के लिए ये नोटिस का यहाँ पे कुछ ना कुछ सेंस तो यहाँ पे बनता है। और आधे कैंडिडेट्स तो ऑलरेडी फॉर्म फिलअप यहाँ पे कर भी चुके होंगे और आधे कैंडिडेट्स जो यहाँ पे रह गए तो उनके लिए ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हेल्पफुल थोड़ी यहाँ पे रहेगी, ये हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं।
तो बाकी के पोस्ट के लिए मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन ओपन करके यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूँ और उनमें भी यही इन्फॉर्मेशन होगी और आप चाहें तो पोर्टल पे भी चेक कर सकते हैं। बाकी स्टाफ नर्स का मैंने आपको बता दिया और आपको Anm का भी आप लोगों को इसमें यहाँ पे बता दिया। और साथ ही साथ काफ़ी कैंडिडेट्स यहाँ पे जो है पूछ रहे हैं कि स्टाफ नर्स का एग्ज़ाम की डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो देखिए, थोड़ा तो आपको यहाँ पे सब्र करना होगा। EXAM DATE के बारे में जानकारी आपको ऑफिशियली वेबसाइट पे प्रोवाइड कराई जाएगी, क्योंकि थोड़े समय पहले ऑनलाइन आवेदन करने की लास्ट डेट यहाँ पे निकली है, तो थोड़ा समय तो यहाँ पे लगता ही है और कुछ ही समय में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि एग्ज़ाम की डेट क्या रहने वाली है, डेट बताई जाएगी। और साथ ही साथ syllabus को लेकर भी काफ़ी कैंडिडेट का यहाँ पे डाउट है कि syllabus यहाँ पे क्या रहेगा, तो syllabus की जानकारी भी कुछ ही समय में वेबसाइट पे आपको देखने को मिलने वाली है। और इसमें दोस्तों देखिए, आपको इंतज़ार भी नहीं करना है, अभी कोई भी यहाँ पे भरोसा नहीं है कितने समय में ये इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराई जाने वाली है, क्योंकि काफ़ी समय बाद एमपी ऑनलाइन के थ्रू ये एग्ज़ाम यहाँ पे हो रहा है और कितने समय में ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आती है ये जानकारी किसी के पास भी अवेलेबल नहीं है। तो बताना चाहता हूँ, जैसे कि देखिए स्टाफ नर्स की पोस्ट है, तो स्टाफ नर्स की पोस्ट में जो टॉपिक्स हैं वो कॉमन ही रहेंगे। कम्युनिटी वाला पार्ट है तो MP NHM में भी वही पूछा जाता है, एम पी सी एच ओ में, एम पी सी एच ओ में भी वही पूछा जाता है। तो यहाँ पे जो वैकेंसी रिलीज़ हुई है M P N H M staff nurse का, तो उसमें भी वही तरीके के सवाल आपके इसमें यहाँ पे पूछे जाएंगे। और पीडियाट्रिक वाला पार्ट है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए अलग-अलग टॉपिक्स हैं, अलग-अलग यहाँ पे जो है, तो किसी भी स्टेट का एग्ज़ाम हो, चाहे स्टाफ नर्स का हो, चाहे सी एच ओ का एग्ज़ाम हो, टॉपिक्स तो सेम ही रहते हैं Nursing वाले पार्ट के, और कुछ मात्र एक या दो टॉपिक्स ही ऊपर नीचे होते हैं, बाकी पूरा syllabus जो है सेम आपको देखने को मिलता है। और इससे पहले जो टॉपिक्स रिलीज़ किए गए आप लोग देख लेना कि आप लोगों ने सी एच ओ का एग्ज़ाम दिया होगा इससे पहले, उसका syllabus क्या था, और अभी आप लोगों ने रिसेंटली ग्रुप फाइव का एग्ज़ाम दिया है तो उसका syllabus यहाँ पे क्या था, कितने टॉपिक्स यहाँ पे थोड़े अलग हैं, आपको साफ-साफ इन्फॉर्मेशन उन्हीं में ही आपको देखने को मिल जाएगी। तो syllabus का ज़्यादा आप लोग यहाँ पे वेट करेंगे तो ऐसा मेरा यहाँ पे मानना है कि आपका यहाँ पे ज़्यादा टाइम वेस्ट यहाँ पे ना हो जाए। बेहतर यही है कि जो भी नॉर्मल जो टॉपिक्स हैं Nursing के, आप लोग उनको यहाँ पे डेली रीड करें, उनसे रिलेटेड एमसीक्यू आप लोग जो है डेली सॉल्व करें और जितनी नॉलेज हो सके आप लोग जो है प्राप्त करें। और ये प्रोसेस जो है जल्द से जल्द ही कंप्लीट यहाँ पे की जाएगी, जल्द से जल्द ही यहाँ पे जो है syllabus दिया जाएगा, एग्ज़ाम के डेट दी जाएगी, फिर जो है आपका एग्ज़ाम भी जल्दी से ले लिया जाएगा। और इस वैकेंसी को बिल्कुल आपको जो है हाथ से नहीं जाने देना है।
अट्ठाईस सौ सतहत्तर वैकेंसीज पे आप लोगों को ये सोचना है कि एक सीट आप लोगों की इसमें यहाँ पे फिक्स है, उस एक सीट के लिए आप लोगों को यहाँ पे मेहनत करनी है, आप लोगों को यहाँ पे प्रिपरेशन करनी है। और काफ़ी कैंडिडेट्स का PREVIOUS PAPERS को लेकर भी यहाँ पे सवाल है, तो वो भी मैं यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। देखिए, सैम्स द्वारा एग्ज़ाम इससे पहले कंडक्ट यहाँ पे कराए गए थे, तो सैम्स के जो, अ, NHM STAFF NURSE के जो एग्ज़ाम हुए तो वो पेपर अब यहाँ पे कोई भी काम के यहाँ पे नहीं रहेंगे, क्योंकि सैम्स की जो एजेंसी है इसको ब्लैक लिस्टेड यहाँ पे कर दिया गया है और साफ-साफ नोटिस में, अ, लिख दिया गया था MP NHM द्वारा कि जितनी भी परीक्षा सैम्स द्वारा कराई गई सबको कैंसिल यहाँ पे, अ, किया जा रहा है, चाहे स्टाफ नर्स की हो, अ, चाहे Anm की हो, अ, चाहे फार्मासिस्ट की हो, और काफ़ी करीब करीब सात अलग-अलग तरीके की वैकेंसीज़ को जो है कैंसिल यहाँ पे कर दिया गया था, क्योंकि सैम्स की जो एजेंसी है इसमें काफ़ी फर्जीवाड़ा आपको यहाँ पे देखने को मिला था। तो MP NHM ने यह डिसीज़न लिया कि तीन साल के लिए, अ, ये जो एग्ज़ाम की एजेंसी है ब्लैक लिस्टेड है, MP NHM का कोई भी एग्ज़ाम इनके द्वारा कंडक्ट यहाँ पे नहीं कराया जाएगा। तो जब एग्ज़ाम यहाँ पे कंडक्ट यहाँ पे नहीं कराया जाएगा तो इनके पेपर्स भी यहाँ पे कोई भी किसी भी यहाँ पे काम के नहीं है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या रहेगी, यदि आप लोगों को PREVIOUS PAPERS चाहिए तो देखिए इस बार जो है एग्ज़ाम आपका एमपी ऑनलाइन ये आप लोगों का एग्ज़ाम, अ, कंडक्ट यहाँ पे कराएगा। और एमपी ऑनलाइन के जितने भी आप लोगों के पेपर्स अभी रिसेंटली जो हुए हैं ग्रुप फाइव के, वही पेपर्स आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहने वाले हैं, क्योंकि ग्रुप फाइव वाला पैटर्न ही एमपी ऑनलाइन यहाँ पे फॉलो करेगा और उन्हीं तरीके के क्वेश्चंस की आप लोग यहाँ पे प्रैक्टिस करें। तो मैंने आपको बताया भी था कि मेरे पास, अ, दो हज़ार इक्कीस के और दो हज़ार बाईस के करीब करीब मेरे पास यहाँ पे सभी शिफ्टों के सभी, अ, जितने भी ऑनलाइन एग्ज़ाम हुए हैं तो नौ पेपर्स की पीडीएफ फाइल मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल है। तो ये नाइन पेपर्स ही काफ़ी ज़्यादा इस बार जो है आपके MP NHM जो अभी एग्ज़ाम होगा स्टाफ नर्स की पोस्ट के लिए अट्ठाईस सौ सतहत्तर पोस्ट के लिए, तो ये नाइन पेपर्स उनके लिए काफ़ी, अ, हेल्पफुल आप लोगों के लिए रहने वाले हैं। अ, तो यदि आप लोगों को ये नाइन पेपर्स यदि आपको चाहिए तो ये चार्जेबल है, इससे पहले भी ये चार्जेबल था, तो इसका जो अमाउंट है वन फिफ्टी रुपीज़ रहेगा। और मैं अपना आपको व्हाट्सएप नंबर दे देता हूँ, seven four one double five, uh, four three six five nine. तो व्हाट्सएप पे आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं, आपको जो है ये नाइन पेपर्स की पीडीएफ सिंगल पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगी। अ, तो आप सभी लोग जो है व्हाट्सएप पे हमें यहाँ पे मैसेज कर दीजिए। और सैम्स वाले जो एनएचएम के जो पेपर हैं वो आप जो है आपको, अ, किसी भी काम के आप लोगों के यहाँ पे नहीं रहे, और ये इसका रीज़न मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। जो भी इन्फॉर्मेशन थी मेरे पास मैंने उसमें यहाँ पे कवर की। उम्मीद करता हूँ अपडेट आपको पसंद आया होगा। लाइक कर देना इस वीडियो को, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके से आगे इन्फॉर्मेशन हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। इन भर्तियों से संबंधित कोई भी जानकारी आपसे छूटना नहीं चाहिए। वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.